नमस्कार दोस्तों, मैं Kamal Kashyap आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हम पर्यटन क्रिया में प्रयोग या उपयोग में लाए जाने वाले डॉक्यूमेंट्स यानी दस्तावेजों के बारे में जानेंगे। इससे आपको किसी ट्रैवल एजेंसी, टूर ऑपरेटर व पर्यटन उद्योग के विभिन्न कंपोनेंट्स और ऑर्गेनाइजेशंस की कार्यशैली के बारे में जानकारी मिलेगी। तो आइए शुरू करते हैं। आज का हमारा विषय है perform reporting and documenting for tour activities, अर्थात वो डॉक्यूमेंट्स जो कि कोई ट्रैवल कंपनी किसी पर्यटक को उसकी यात्रा के दौरान उपलब्ध करवाता है या यात्रा से पहले उपलब्ध करवाता है, उसके बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं टूरिज़्म बिजनेस की। तो हम सभी जानता है, हम सभी जानते हैं कि यात्रा व्यवसाय के पायनियर यानी कि अग्रदूत मिस्टर थॉमस कुक थे। उन्होंने ही सबसे पहले ऑर्गेनाइज ट्रैवल करवाया, एक संगठित यात्रा करवाई। और आज के दौर में हम देखते हैं कि पर्यटन एक गतिशील उद्योग बनकर उभरा है, जो कि विश्व के प्रत्येक देश में, देश की इकॉनमी में एक अहम भूमिका निभाता है। तो आइए अब बात करते हैं पर्यटन के विभिन्न संगठन एवं उनकी कार्यशैली की, कि वो कैसे कार्य करते हैं। तो सर्वप्रथम टूर रिपोर्ट। टूर रिपोर्ट क्या होती है, यानी कि यात्रा की रिपोर्ट। तो दोस्तों, टूर रिपोर्ट वह लिखित प्रमाण या कागजात होता है जो कि ट्रैवल एजेंसी या टूर ऑपरेटर तैयार करता है। इसमें संपूर्ण यात्रा की जानकारी व विभिन्न यात्रा घटक, जैसे आवास में आप जानते हैं होटल, होटल के टाइप्स, फिर रूम, रूम के टाइप्स, मील, मील टाइप्स, परिवहन, हर प्रकार का परिवहन, रोड, रेल, वायु व जल परिवहन, साइट सीइंग व सभी प्रकार की बुनियादी व उपलब्ध एमिनिटीज़ का ब्यौरा इसमें दिया गया होता है। तो अब हम <clears throat> उन सभी डॉक्यूमेंट्स की बात करेंगे जो कोई ट्रैवल कंपनी पर्यटकों को प्रदान करती है, अर्थात documentation of the tour activities by a travel company. तो इसमें सबसे पहले जो डॉक्यूमेंट रहता है वो टूर आइटनरी। तो आइटनरी क्या होती है? ये यात्रा का कार्यक्रम। ये मुख्य तौर पर किसी टूर या ट्रैवल पैकेज का संपूर्ण ब्यौरा इसमें प्रदान किया जाता है। जैसे पिकअप पॉइंट से लेके आपका रूट क्या रहेगा, class of transportation, class of hotel, class of room, meal इत्यादि, इन सभी की जानकारी एक ट्रैवल आइटनरी में प्रदान की गई होती है।
इसी के साथ साथ इसका क्या महत्व रहता है, इससे ग्राहक को ये पता चलता है कि उसकी यात्रा के समय उसे क्या क्या सेवाएँ एवं सुविधाएँ मिलेंगी तथा उसके पैकेज में क्या क्या वस्तुएँ व सेवाएँ इंक्लूसिव है और क्या एक्सक्लूसिव। इसलिए टूर आइटनरी एक बहुत ही महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट होता है जो कोई ट्रैवल कंपनी किसी टूरिस्ट या गेस्ट को प्रदान करती है। तो एक टूर आइटनरी कुछ इस प्रकार से दिखती है। यहाँ आपके सामने एक शिमला कुल्लू मनाली की टूर आइटनरी है। ये एट नाइट, ये सेवन नाइट एट डेज़ का एक पैकेज है। इसमें आप देख सकते हैं कि ये पूरी हर डे वाइज ये आइटनरी प्रदान की गई है। जैसे डे वन में आप देख पा रहे होंगे अराइवल डे, फिर डे टू में शिमला टूरिंग। अब शिमला में क्या क्या जो टूर है उसका ब्यौरा भी इसमें दिया गया होता है। Day three Kufri snow tour, day four Manali rest and enjoy, day day five Kullu sightseeing tour, day six Rohtang pass tour, day seven Manali local tour और डे एट डिपार्चर डे। तो इस प्रकार एक की ये ट्रैवल आइटनरी होती है और एक किसी ट्रैवल आइटनरी में ये सभी चीज़ें निहित रहती हैं। जो इससे इससे अगला आपका जो प्रमुख डॉक्यूमेंट रहता है उसे होटल वाउचर कहते हैं। होटल वाउचर किसी विशिष्ट प्रीपेड सेवा अर्थात पहले से पे की हुई सेवा होती है जो किसी अतिथि यानी गेस्ट को प्रदान की जाती है और वह गेस्ट उस वाउचर का प्रयोग अपने चेक इन के टाइम कर सकता है। इसके उपरांत होटल पेमेंट इनवाइस रहता है दोस्तों। यह एक रसीद होती है साधारण शब्दों में, जिसमें कमरे का किराया और जो भी सेवाएँ कोई ग्राहक किसी होटल से लेता है उसकी कुल लागत या कुल राशि इसमें दी गई होती है और ये किसी अतिथि को उसके प्रवास के अंत में यानी कि चेकआउट के टाइम प्रदान की जाती है। इसके उपरांत जो प्रमुख दस्तावेज है उसे हम कहते हैं ट्रैवल इनवाइस। तो ट्रैवल इनवाइस भी बिल्कुल सिमिलर है जैसा होटल पेमेंट इनवाइस रहता है, परंतु इसमें जो अतिथि की जो यात्रा की कुल राशि को इसमें ऐड किया जाता है। ये भी किसी यात्री को उसकी यात्रा के अंत में या पहले भी कुछ लोग प्रदान इसको करते हैं। तो आगे बढ़ते हैं हम। अब डॉक्यूमेंट्स जो कि रिक्वायर्ड होते हैं ट्रैवल के लिए यानी यात्रा के लिए आवश्यक दस्तावेज कि कोई ट्रैवल एजेंसी या टूर ऑपरेटर पर्यटकों से क्या-क्या दस्तावेज या डॉक्यूमेंट्स की मांग करते हैं। तो इसमें सबसे पहले रहता है आइडेंटिटी कार्ड यानी कि पहचान पत्र, इसे हम और शॉर्ट में आईडी कार्ड भी कहते हैं। फिर सेकंड इसमें रहता है पासपोर्ट वीज़ा, ये अंतर्राष्ट्रीय यात्रा के लिए रहता है। फिर आपका रहता है स्पेशल परमिट, ये आपका संवेदनशील जो कुछ एरियाज़ होते हैं, अगर कोई वहाँ पे ट्रैवल यात्रा करना चाहता है, घूमना चाहता है, तो वहाँ के लिए स्पेशल परमिट उसे लेना पड़ता है। और उसके बाद रहता है मेडिकल सर्टिफिकेट, ये बहुत ही ज़रूरी डॉक्यूमेंट है अगर हम आज के सिनेरियो से इसे देखते हैं। तो आइए थोड़ा सा इसकी और जानकारी मैं आपको प्रदान करता हूँ। तो सबसे पहले आईडी कार्ड यानी कि आइडेंटिटी कार्ड, पहचान पत्र। तो भारत के अंदर अगर हम बात करें तो प्रमुख जो आईडी आइडेंटिटी कार्ड बन चुका है कुछ सालों से, तो वो है आपका आधार कार्ड। आधार कार्ड से पहले वोटर कार्ड चलता था, पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस और पैन कार्ड। अब <clears throat> आगे बढ़ते हैं पासपोर्ट। तो पासपोर्ट होता क्या है? तो बेसिकली पासपोर्ट किसी भी देश के नागरिक की एक अंतर्राष्ट्रीय पहचान होती है, जो भारत के अंदर तो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन इसको प्रदान करती है अपने नागरिकों को, और ये अंतर्राष्ट्रीय ट्रैवल के समय आपका काम आता है। तो बेसिकली पासपोर्ट के, के बारे में अगर कुछ और बात करें तो पासपोर्ट मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं और जिन्हें हम उनके बाहर के जो कवर रहता है पासपोर्ट का उसके कलर के अनुसार पहचान सकते हैं। जैसे कि जो ऑर्डिनरी पास, पहला जो टाइप रहता है इसका ऑर्डिनरी पासपोर्ट, इसका जो कवर रहता है ये डार्क ब्लू कलर का रहता है, गहरे नीले रंग का। इन्हें टाइप पी पासपोर्ट भी क्या कहते हैं, पी जहाँ पे पी डिनोट करता है पर्सनल। तो ये ऑर्डिनरी पासपोर्ट नाम से ही पता चलता है, ये सामान्य लोगों को प्रदान किए जाते हैं। अगला जो पासपोर्ट रहता है वो ऑफिशियल पासपोर्ट रहता है। इसका जो कवर होता है वो वाइट कवर होता है और ये जो ऑफिशियल काम से बाहर के विदेशों में यात्रा करते हैं ये उनको प्रदान किया जाता है। इसे टाइप एस पासपोर्ट भी कहते हैं, जहाँ पे एस स्टैंड करता है सर्विस को। और अगला तीसरा जो पासपोर्ट आपका रहता है वो डिप्लोमेटिक पासपोर्ट रहता है। इसका कवर मैरून होता है और इसे टाइप डी पासपोर्ट भी कहते हैं, ये जहाँ पे डी डिनोट करता है डिप्लोमेटिक को। आगे रहता है आपका वीज़ा। तो वीज़ा बेसिकली क्या है, अगर मैं साधारण शब्दों में कहूँ तो वीज़ा किसी देश द्वारा किसी विदेशी नागरिक को अपने देश में घूमने की अनुमति पत्र होता है कि वो व्यक्ति की एक फिक्स टाइम तक वो हमारे देश के अंदर विभिन्न क्षेत्रों में घूम सकता है। अब वीज़ा के भी बहुत सारे प्रकार हैं, जैसे tourist visa, business visa, educational visa, work visa. तो ये सारे वीज़ा के कुछ प्रकार हैं। आगे बढ़ते हैं स्पेशल परमिट यानी कि विशेष अनुमति पत्र। तो स्पेशल परमिट प्रत्येक देश में कुछ स्थान ऐसे रहते हैं जहाँ पे जो कि विशेष होते हैं, जो कि संवेदनशील होते हैं। तो वहाँ पे अगर कोई पर्यटक यात्रा करना चाहे तो उसे स्पेशल परमिट लेने की आवश्यकता होती है। और ये स्पेशल परमिट वहाँ की लोकल बॉडीज़ लोकल अथॉरिटीज़ से भी मिलता है और जो हमारी केंद्र सरकार है वहाँ से भी ये मिलता है। भारत की यदि मैं बात करूँ तो भारत के अंदर बहुत सारी ऐसी जगह हैं, अंडमान निकोबार में Havelock Island, Neil's Island, Red Skin, Mount Harriet, वैसे ही अरुणाचल प्रदेश में ईटानगर है, नामदफा, और हिमाचल प्रदेश में आपका डोढंकार, ताबो गोम्पा, सिक्किम में गैंगटॉक, इसी तरह अन्य भी जम्मू कश्मीर में अगर मैं बात करूँ तो लेह साबोदियांग और खारदुंगला, तो ये कुछ उदाहरण हैं जहाँ पे स्पेशल परमिट की आवश्यकता पड़ती है। और जो अगला आपका दस्तावेज़ रहता है वो है मेडिकल सर्टिफिकेट, चिकित्सा प्रमाण पत्र। तो चिकित्सा प्रमाण पत्र बहुत ही महत्वपूर्ण रहता है क्योंकि आज के जो जो प्रेजेंट सिनेरियो चल रहा है कोविड नाइन्टीन, तो ये पूरे विश्व में इतना फैल चुका है और इसके फैलने का एकमात्र कारण हम सभी जानते हैं यात्रा से ही ये फैला। तो इसलिए जो U N W T O और डब्ल्यू एच ओ ने ये मैंडेटरी कर लिया था कि इंटरनेशनल ट्रैवल करने के लिए आपको सर्वप्रथम मेडिकल सर्टिफिकेट की आवश्यकता होती है, क्योंकि हम अपने पास्ट में भी ऐसे बहुत उदाहरण दे, देख चुके हैं जिससे ट्रैवल के कारण कोई वायरस एक स्थान से दूसरे स्थान पे फैला है। उदाहरण के तौर पर 2003 में सारस वायरस फैला था, 2014 में इबोला, जीका वायरस, चिकनगुनिया, तो ये कुछ इस तरह के वायरस जो कि फैलने वाले होते हैं और डेडली हैं। तो कोविड नाइन्टीन भी वर्तमान में इसका उदाहरण है। इसलिए मेडिकल सर्टिफिकेट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इंटरनेशनल ट्रैवल के लिए मुख्यतः, मुख्य तौर पर। और इसलिए किसी भी पर्यटक को जो कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यात्रा कर रहा होता है उसको ये ज़रूरी होता है कि वो मेडिकल सर्टिफिकेट अपनी यात्रा से पहले प्रदान करें इन ट्रैवल कंपनीज़ को, और जिसमें ये प्रमाणित हो कि यह व्यक्ति यात्रा के लिए बिल्कुल करने के लिए बिल्कुल स्वस्थ है। तो ये होता है मेडिकल सर्टिफिकेट। तो ये था हमारा आज का जो लेक्चर। तो मैं यही आशा करता हूँ कि आपको बहुत कुछ जानने को आज मिला होगा। तो इसी के साथ धन्यवाद।